नमस्कार मैं प्रग्या ध्रधर 30 खबरों में आपका स्वागत है चले जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुक खबरों को रूस का लूना 25 अंतरिक्ष यान क्रयास होनी के बाद अब पूरी दुनिया की दिगाहे चंद्रियान 3 पर टिकी है भारत ने चंद्रियान 2 भी भेरा था जिसकी सौफ लैंडिंग नहीं हो सकी थी रूस से पहले जापान भी चंद्रमा के दक्षनी दुरूप पर अपना स्पेस्क्राफ लैंड नहीं कड़ा पाए हैं अगर भारत का मिशन चंद्रियान 3 कामियाब रहता है तो भारत को अंतरिक्ष में सूपर पावर बना देगी यहां से भारत का अंतरिक्ष जगत में महा विमान के आपात लैंडिंग कराई गई है इंडिगो का यह विमान उतर प्रदेश की राजधानी लखनाव सुरान भर कर सारजा जा रहा था विमान के रफ्तार पकरते ही फ्लाइट के क्रू मेंबर को बताया गया कि विमान में सवार एक यात्री को हाट ठैक आया है से अफ अकर उन्हें गड़ीवी रेखा से बाहर निकालने के लिए किये जाड़ है प्रयासों के सुखत परिणाम सामने आये हैं आकड़ों के हवाले से देखे तो वीदिय वर्स 2020-21 में GSTP 16,45,317 करोड रुपए थी जो कि 2021-22 में लगभग 20 प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ 19,45, 15,532 करोड रुपए हो गई है वहीं 2022-23 के लिए तैयार अगरिव अनुरमानों के आधार पर राज़े आई 21,9,1 लाग करोड रुपए से आंकलित हुई है आर्वी आई की रिपोर्ट बताती है कि वीदिय वर्स 2013-14 के 1,1 प्रतिशत के सपोक्ष 15 गुना बढ़ा कर 2022-23 में अध्यक्षोर संसद में एक मुखर मुस्लिम संसद असुदीन ओवैसी के परदादा हिंदू ब्रामन थे तूलसी राम दास उनके पर दादा का नाम है इस बात की जानगारी जब खुद ओवैसी को लगी तो वो हैरान रह गया है सोसल मीडिया पर एक महिला का टूइट शेयर करते बुन होने कहा कि जब भी वंस गरना होता है तो संग्वाले उनके लिए ब्रामन पूर्वज खोशते हैं महिला ने फारुक अब्दुल्ला और मुहमद अली जुन्ना के परदादा का नाम भी धून निकाला है साथ ही कहा कि यह तीन नीता आज मुसलिम के रहनुमा है असुदी नोवैसी ने एक्स पर एक स्क्रीन शेयर की और कहा कि जब भी वंस धूनते हैं तो संग्वियों को मेरे लिए ब्रामन पूर्वज जूनना पड़ता है कोरोना का खतरा खत्म नहीं हुआ है इसके नए नए वैरियंट सामने आ रहे हैं दुनिया को कई नई चुनाती पेस्ट कर रहे हैं एक बार फिर नए वैरियंट नहीं दुनिया के चार देशों में दस्तक दी है माना जा रहा है कि है variant बहुत खतरनाक है इस नए variant का नाम BA.2.86 है मीडिया डिपोर्ट्स का निसार कोरोना के नए variant BA.2.86 का अमेरिका ब्रीटेन और इसराइल में इसका एक-एक मामला सामने आया है वहीं डेन्मार्क में इस variant से संक्रमें तीन मरीज मिले हैं यूपी की अयोध्या में प्रसिध रामलाला का मंदिर बनाया जाड़ा है अभी वर्तमात समय में गर्वगरी का 70% काम हो चुका है माना जाड़ा है कि भवे रामलाला का मंदिर अगले साज जर्वाडी 2024 में बन कर तयार हो जाएगा इसके लिए युधास्तर पर काम किया जाड़ा है मंदिर की पूजा के लिए पीयम मोधी को ने उताब भीजा जा चुका है भवे रामलला की प्रान प्रतिस्था अगले साथ मंकर शक्रान्ती के बाद 16-24 चन्वरी के बीच सुब मुरत में निर्मित गर्भ ग्री में किया जाएगा 13 जुलाई को पटना में बीजपी नेताओं पर हुए लाठी चार्ज का मामला अब लोगसभाय स्पीकर ओम बिल्ला के दफ्ता तक पहुँच किया है इस मामले को गंभीरता से लेते वे लोगसभाध्यक्ष ओम बिल्ला ने पटना के डियन डॉक्टर चंदर सेखर सिंग और स्सपी प्राजीव मिश्रा को दिल्ली तलब किया है वीतर दिन अविवार को कॉंग्रस निता राहूल गांधी ने केंदर सरकार दोरा दिये गया बयान पर जिसमें चीन द्वारा भारत की सीमा पर एक जमीन नहीं लेने का दावाध को गलत बताया गया है जिसमें चीन कीप फुस्ट लिब्रेशन आर्मी के शानी को दोड़ा भारती भूमी पर कबजा कर लिया गया था यह जो धर्म गुरूव एगड़ा हैं इनके आश्रम देखे हैं आपने 5 स्टार, 7 स्टार, 8, 10 स्टार रिजॉर्ट सर्म खाजा इनके साम ने ये प्राइवेट चार्टेट प्लीन में घुम रहे हैं दस पचास उनके बॉडी गा चल रहे हैं उनके साथ, आगे पीछे लोग खड़े हैं इसके साथ उन्होंने कहीं और बाते भी कहीं होके इंडिया ने चीन के हांग जाओं में होने वाले ACI खेलो की तैयारी के लिए सोंबार से बेंगलूरू में शुरू होने वाले राश्ट्रे कोचिंग सिवीर के लिए रविवार को 49 अदश्य है पुरूस टीम के संभावित कोर्समों की घोषना के सिवीर का आयोजन 21 अगस्त 16 सितंबर तक बेंगलूरू के साई में होगा इस दोरान खिलारियों को अपनी कोश्र का निखाएने का भी मौका मिलेगा बता दिक एश्याई खेलो का आयोजन 23 सितंबर से 8 अक्टूबर तक होगा इस महिने की शिरवात में चन्नाई में रिकॉर्ड चौती बार एसी आई चैंपियन्स टॉफी का किताब जीतने वाली भारतिय पुरूस टीम 24 सितंबर को उजबेकिस्तान के खिलाफ एश्याई खेलों में अपने अभियान की शिरवात करेगी साउग सूपरस्टार रश्टिकान सनिवार यानि 19 अगस्त को अभिनिता ने उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदितनाथ से मुलाकात के और उनके पैट चुए जिसका वीडियो सोसल मीडिया पर वाइडल हो रहा है इंटरनेट यूजस ने अक्टर के पैट चुने को लेकर नाराजगी चताई और उन्हें जम कर ट्रॉल कर दिया है वीडियो क्लिप को जो हमीशा कहते हैं कि मुसलमान बाहर से आया थे जिसका मैं हमीशा तरक देता हूँ बहुत ही कम मुसलिम बाहर से आये हैं जहातर हिंदुस्तानी मुशलमान है दुनिया में और हिंदुस्तान में भी इसलाम कभी भी तलवार के बलपड नहीं आया है बलकि महों बदप्यार और पैगाम के जरिये आया है इस पर होने सवाइग देते वे कहा कि मैंने जो कहा था उसका पूरा वीडियो रिकॉर्ड नहीं किया गया जिसकी वज़े से जनता भी भ्रहम हो गया प्याज के खुदरा दामों को नियंतरित करने के लिए केंदर सरकार इस साल दो लाग टन प्याज और खड़ी देगी इसके साथ ही बफर स्टॉक पांच लाग टन हो जाएगा पतादे के आसे दिली सरकार के दोर अदिली में सबसीडी पर 25 रुपए कीलो प्याज बेचना शुरू कर दिया गया है सस्ता प्याज बेचने के लिए 10 मोवाइल वैन और ONDC प्लैटफॉर्म तयार किये गये हैं व्वक्ता मामलो का मंतराले दिली आंद प्रदेश तिलांगना हिमाचल प्रदेश और समझे से बड़े केंद्रों पर कीमत नियत्रित करनी पर जोड़ दे रहा है बिहार बीजेपी ने बड़ा फैसला रेते वे बिहार विधान परिसद में हरी सहनी को निता प्रतिपक्ष बनाया है लेकर कसं खा चुका है कि यदी आरक्षन नहीं तो वोट नहीं दरभंगा में एमस नर्मान को लेकर केंद्र और बिहार सरकार के बीच चल रहे खीचतान के बीच लविवार को उपमोखे मंतरी तेश्वी आदव ने केंद्रिय स्वास्ते मंतरी मन्सुक माणविया को पत्र लिखा है पत्र में तेश्वी आदम ने साफ कहा है कि राजे सरकार ने दर्भंगा में जहां जगह चिनित की है वहीं एम्स का निर्मान करा है साथ ही डीम्सीच में अब जगह स्रीश नहीं रहने की बात भी की गई है उन्होंने केंदरिय मंतरी से नोरोत किया है कि उत्तर बिहार की जनता की व्यापकित राजे में चिकिसा सुधा के सुधरी करन हेतू एम्स दर्भंगा के स्थाप्रा राजे सरकार दोरा प्रस्तावित उप्योक्त भूखन के प्रस्ताओं को सुर्कित करने पर सग्रहीं सकरात वर्ट वाच इंस्ट्यूट की नई रिपोर्ट में कहा गया है कि भरते सहरी करण और उच्छ खपत के कारण भारत अब सबसे अधिक मात्रा में ठोस कच्रा पैदा करने वाला सिर्श देश तस देशों में है प्रते दिन लगभग 6,21,000 टन ऐसा कच्रा पैदा करने में अमेर सील देश है जिसमें ब्राजीर, चीन, भारत और मैक्सिको इसका मुख्य करण उनकी सहरी आबादी का बड़ा आकार है और उनके सहरवाशी उच उच उपवोग पाले जीवन सारी अपना रहे हैं काशी विश्वनात मंदर में दर्शन के लिए आने बाले दर्शनाथियों की भीर की वज़े से ग्यानवापी परिसर में भारतिये पुरातत्व सरविक्षन सरवे 17 दिन वविवार को लगबग 1 घंटे देली से शिड़ हुआ रोज की तरह टीम ने साम पांच बे तक सरवे किया इस दुरान दो पहर में दो घंटे नमाज के लिए सरवे रोका गया एसाई सरवे टीम छवानों में सवार होकर सुभर 9 बज़े ग्यानवापी पहुँच श्रत धालूओ को किसी तरह किया सुविथा ना हो इसलिए पुलिस ने पहले से रास्ता खाली करा दिया था टीम ने ग्यानवापी परिशन में पहुँचकर पहले सित्य अस्थानों पर सरवे शुरू किया डिन्मार के कोपेन हेगन में सुमबार से वर्ल बैडमिंटन चैंपियंशिप के शिरवात हो रही है इस चैंपियंशिप में भारत के स्टार महिला खिलारी पीवी सिंधू, युवा सितार एलक्षे से बहतरीन फार्म में चल रहे है एच-एस प्रणाय के दाम भी श्रिकांथ हिस्सा ले रहे हैं लेकिन सभी का ध्यान मेंस डवल्स की जोड़ी सातविक साही राज रैंकी रेड़ी और चिराक सटी पर होगा जो इस समय शांदार फॉर्म में है इस साल ये दोनों जम कर धमाल मचा रहे हैं और अगर वर्ल्ड कप चैंपियोंशिप में पदक अपने नाम कर ले तो हरानी नहीं होगी नेशनल कॉंफरेंस के अध्यक्स फारुक अब्दिल्ला ने कहा कि केंद्र सरकार जवाहर लाल नहरू और सीख अब्दिल्ला के नाम पर रखे गए संस्थानों के नाम बदल रही है लेकिन उन्हें इतिहास से नहीं मिटाया जा सकता फारुक ने कहा कि वे सरकार नाम बदल कर इतिहास नहीं बदल सकते क्या वे इतिहास से सीख मुहमत अब्दिल्ला जवाहर लाल नहरू और महात्मा गांधी करे नाम को हटा सकते हैं समचार एजनसी के मताबिक NCP प्रमुक ने कहा कि उन्होंने किताबों से मुगल साशन के चैप्टर हता दिये लेकिन वे इतिहास से मुगलों को कैसे मिटाएंगे उन्होंने कहा कि जब मेरे बच्चे और आपके बच्चे ताज महल देखेंगे तो पूछे के किसे किसने बनवाया तो वे क्या कहेंगे राहुल गांधी ने अपने रद्दा के दौरे की कुछ तस्वीर शेयर की इसी तस्वीर को लेकर 2012 की कुछ तस्वीरों से तुलना करते वे केंद्रिय मंत्री किरेन रिजुरी ने कहा कि केंद्र सरकार के शार्षनकाल में रद्दा की तस्वीर है कितनी अच्छी और बहतरी इससे पहले राहूल गांधी ने यह भी दिखाया कि कश्मीर घाटी में परेटन कैसे आकरशित होड़ा है और सभी को याद दिलाया कि हमारा राश्ट्रिय ध्वज अब श्रीनगर के लाल चौकपर सांतिपूर्वक फेराया जारा सकता है। शाम 6 बच कर 4 मिनट पर चंदर्मा की सतफ पर उतरने की उम्मीद है। अंतरिक एजनसी ने कहा कि लेंडर मॉड्यूर प्रस्तावित सौफ्ट लेंडिंग से पहले अंद्रोनी जांच की प्रक्रिया से गुजड़ेगा। अमेरिका के पुर्व राश्रुपती डोनाल्ड टरंप ने एक बार फिर से भारत में कुछ अमेरिकी उत्पादों पर लगने वाले उचे टैक्स दरों को मुद्दा उठाया है। अगर भारत हम पर टैक्स लगाता है भारत बहुत जादा टैरिफ लगाता है। अगर हम उन पर कोई टैक्स नहीं लगाते तो क्या हम उन पर 100 फीजदी टैक्स लगा सकते हैं। दरसल केगे पाठक स्कूलों के निर्मान कारे में खामिया पाई जाने के बाद नाराज चल रहे हैं और इसलिए उन्होंने सभी सहायक इंजीनर जूनियर इंजीनर को आदेश जारी करते वे असपस्ट कर दिया है कि अगले आदेश तक सभी स्कूल परिसर के निर्मान कारे पर रोक लगा दिया जाए और साथ यह भी निर्देश दिया है कि बिना अनुमती के किसी भी प्रिकार का निर्मान कारे अब विद्याले परिसर के अंदर नहीं होगा बी 13 जुलाई को बीजेपी नेताओं के दोर असक्चको की मांग और लैंड फॉर जॉब्स केस में चार्जर सीटेट होने के बाद यह श्वी गस्तिफिक की मांग को लेकर विधान सभा गेरने के दुरान उन पर पुलिस के दौरा लाठी चार्ज किया गया था इसमें कहीं बीजेपी नेता घायल हो गए थे ऐसे में अब इस मामली को लेकर लोगसभाय स्पीकर ओम बिर्ला के दोरा पटना के दीम और स्पी को 30 अगस्त को दिल्ली में तलब किया गया है मालम हो किछकी शिकायत लोगसभाय स्पीकर से लाठी चार्ज में घायल हुए ब पारका का एक्सप्रेस वे हाईवे 29 किलोमीटर लंबा हाईवे है हमें इसके लिए जो कैबिनेट नोट भेजा था उसमें लिखा था कि हम 5000 किलोमीटर टू लेन प्योर सोल्डर रोड बनाएंगे और उसकी लागत 91,000 करोड रुपए आएगी उसमें से रिंग रोड और फ्ला की योजना अग्रिम रूलिंग की पूरी प्रक्रिया को नियुंतम इंटर्फेस के साथ बनाने और अधिक दक्षता पार्दर्शता और जवाब देही प्रदान करने के उद्धे से शुरू की गई है CBTT की विग्यपती के नुसार इन बोडों ने इमेल आधारित प्रक्रियाओं और वीडियो कांफिरंसिंग के माधियम से सुनवाई करना शुरू कर दिया है फोटोसोप निर्माता अडोबी के को पॉंडर जॉन वनार्क का 42 साल की उम्र में निधन हो गया उनके मृत्तियों का कारण डिस्क्लोज नहीं किया गया है जॉन वनांक ने 1982 में चार्ल्स गेसके के साल अडोब की सुरवात की थी अडोब दुरिया भर में अपने कंप्यूटर सॉफवेर के लिए जाना जाता है कंपनी की प्रमुक सॉफवेर है फोटोशॉप अडोबी प्रीमियर प्रो अडोबी अक्रोबैट आदी उतर प्रदेश में पहली बार C.A. चार्टर अकांटेंट और C.S. कंपनी सेक्रेटरी के चात्र भी अब अपने नाम के आगे डॉक्टर लख सकेंगे चातरप्रती शाहुजी माराज विश्विद्याले प्रदेश में पहली बार C.A. व. C.S. को PhD करने का मौका दे रहा है C.S. J.M.U. का काम परिसद ने भी C.A. और C.S. में PhD कोर्ट सुरू करने करमती प्रिदान की है कारे परिसद ने C.A. व. C.S. को PhD के योग्य माना है और उसे परासना तक आस्तर दिया है नेशनल कारियर सर्विस पोर्टिल के आंकडों के मताविक पिछले 6 वर्सों में निबंधित बेरोजगारों में सबसे अधिक 2017-18 में 26 प्रतिशत युवाओं को रोजगार मिला है बाकी रोजगार के लिए राजी या दूसरे राज़ों में चले गए हैं 2023-27 में अब तक 26,843 बेरोजगारों को रोजगार मिल चुका है हमाई दोर पूछे का सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों और प्रजवाब हमें मारी कमेंट स्क्ष्ण बॉक्स में लिख कर दिया था